अब हम बात करेंगे बारह राशियों के बारे में कि आज की बारह राशियां क्या कहते हैं, किसका भाग्योदय होगा, कौन विदेश जाएगा, किसको आयात निर्यात से धन लाभ होगा, माली हालत किसकी अच्छी होगी, कौन भूमि भवन प्रॉपर्टी खरीदेगा, ये सारी बातें बताऊंगा। किस अंक के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आप महान उन्नति करेंगे, सावधानी क्या बरतने, उपाय क्या करना है। आइए शुरुआत करते हैं मेष राशि से। जो मेष राशि के जातक हैं, आज आपके अपने रिश्तों में सुधार होगा, आपके कार्य क्षेत्र में बड़ी सफलता मिलेगी। बच्चों के लेकर के जो दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था वो सब ठीक होगा और आपके प्रेम जीवन में बड़ी सफलता मिलेगी। उच्च पद की प्राप्ति होने की संभावना बन रही है। माली हालत अच्छी होगी, दूर देश की यात्रा होगी, संबंधों में सुधार होगा, माता पिता का सुख मिलेगा, पारिवारिक स्थिति अच्छी होगी और पत्नी को नौकरी मिलने की संभावना बन रही है। सावधानी क्या बरतनी है, संतुलित व्यवहार करना आपके लिए अच्छा रहेगा। उपाय क्या करना है, दीन दुखियों की मदद करें, अच्छा रहेगा। अगर कोई दीन दुखी है, गरीब है तो उसकी मदद करें, आपके लिए बेहतर होगा। और आज का जो शुभ अंक है वो है नौ, शुभ रंग है सुर्ख लाल और लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं वृष राशि की। जो वृष राशि के जातक हैं, आज आपके जीवन में खुशियों और समृद्धि का आगमन होगा। पारिवारिक स्थिति अच्छी होगी। टेक्निकल बैकग्राउंड के संबंध अगर आप रखते हैं तो आपकी बचत में इजाफा होगा। भाग्य आपका साथ दे रहा है, आपकी किस्मत चमकेगी और धन का आगमन होगा। दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ अच्छी निभेगी। पारिवारिक स्थिति शानदार होगी। दूर देश की यात्रा हो सकती है, विदेश जाने का अवसर मिलेगा। कई प्रकार की परेशानियां दूर होंगी। माता पिता का सुख मिलेगा। दाम्पत्य जीवन में सुधार होगा। अपने जो उच्चस्थ निम्नस्थ लोगों के साथ रिश्तों में सुधार होगा। प्रॉपर्टी खरीदने का अवसर मिलेगा और लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं मिथुन राशि की। जो मिथुन राशि के जातक हैं, आज आपको लक्ष्य प्राप्त करने पर अपना ध्यान लगाएं। आज खर्च अधिक हो सकता है। शेयर मार्केट में पैसा लगा सकते हैं, उससे आपको धन मिलेगा। प्रशासनिक कार्यों में आप उम्दा प्रदर्शन करेंगे। योजना बनाते समय अनुभवी लोगों की सलाह जरूर लें। अपनी टीम के सदस्यों के साथ तल्ख भरी बातें न करें, उनके साथ रिश्ता अच्छा रखें। परेशानियां दूर होंगी, पिता का सुख मिलेगा, प्रॉपर्टी खरीदने का अवसर मिलेगा, विदेश जाने का अवसर मिलेगा, नई नौकरी मिल सकती है। आपके सामने थोड़ा चुनौतियां आ सकती हैं, चुनौतियों को स्वीकार करते हुए आप आगे बढ़ेंगे और कई महत्वपूर्ण कार्य होने से मन प्रसन्न रहेगा। सावधानी क्या बरतनी, नकारात्मक सोच पर नियंत्रण रखें और उपाय क्या करना, अपने बहन को हरे रंग का वस्त्र उपहार दें, आपको अच्छा रहेगा। शुभ अंक छः, शुभ रंग है हरा। बात करते हैं कर्क राशि की। जो कर्क राशि के जातक हैं, आज आपके कार्यों में कुछ विघ्न बाधाएं सामने आ सकती हैं और विघ्न बाधाओं का का सामना करते हुए आप आगे बढ़ेंगे। आप अपनी क्षमता से अधिक कार्य करेंगे और उत्तरोत्तर विकास होगा। अन्य प्रकार के स्रोत से भी नए व्यापार से लाभ होगा।
आपकी सभी छोटी मोटी योजनाएं सफल होंगी, परेशानियां दूर होंगी, आपके लिए समय शुभ होगा और मांगलिक कार्य होने की भी संभावना बन रही है। आज आपको बड़ी सफलता मिलेगी और मेहनत करने की जरूरत है और आज आप मेहनत करके अपने भाग्य को बदल सकते हैं। परिवार में कई महत्वपूर्ण कार्य हो सकता है, प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं, गाड़ी खरीदने का अवसर मिलेगा, आपकी परेशानियां दूर होंगी। अगर न्यायालय में कोई भी वाद विवाद चल रहा है उसमें आपको विजय श्री मिलेगी। आज आपको सावधानी क्या बरतनी है, उतावलेपन में कोई कार्य न करें। उपाय क्या करना है, सफेद वस्त्र दान करें या दूध या दही किसी गरीब व्यक्ति को दें, अच्छा रहेगा। शुभ अंक है चार, शुभ रंग है सफेद, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं सिंह राशि की। जो सिंह राशि के जातक हैं, आज आपके अपने बुद्धिजीवी लोगों के साथ बहुत अच्छा निभेगा, जरूरतमंद उनकी मदद करेंगे और मानसिक संतुष्टि आपको अपने कार्यों से मिलेगी। वाद विवाद से दूर रहें, परिस्थितियां अनुकूल है, नकारात्मक बातों में न पड़ें, अपनी पूरी ऊर्जा अपने विकास में लगाइए। समय आपके लिए बहुत अनुकूलता लिए हुए है, तो निगेटिव चीज़ों से दूर रहें, कोई ऐसा कार्य न करें जिससे आपका समय बेवजह खराब हो। तो समय की कीमत को समझें और अपने टास्क टारगेट ओरिएंटेड होकर कार्य करिए। शेयर ट्रेडिंग से धन लाभ मिलेगा, माली हालत अच्छी होगी, दूर देश की यात्रा होगी। सावधानी क्या बरतनी है, नकारात्मक लोगों से दूर रहें या जो गलत लोग हैं उनसे दूर रहें। उपाय क्या करना, भगवान भोलेनाथ की आराधना करना आपके लिए अच्छा रहेगा। ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करें। शुभ अंक है पाँच, शुभ रंग है पीच कलर और लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं कन्या राशि की। जो कन्या राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए मिला जुला मिश्रित फल देगा। आपके बौद्धिक क्षमता का विकास होगा और कोई भी कार्य करते हो तो अपने बौद्धिक क्षेत्र का जो बौद्धिक लेवल पर है आपका, उसका जरूर प्रयोग करिए। अंतरात्मा की आवाज़ को सुने, अपने इंट्यूशन को सुने, किसी पर ब्लाइंड ट्रस्ट ना करें, नहीं तो नुकसान हो सकता है। और आपके कार्य क्षेत्र में बदलाव होने का भी योग बन रहा है। दुश्मन नुकसान पहुंचाने की फिराक में है। आंतरिक शक्ति का अवलोकन करें और अपने अतीन्द्रिय ज्ञान की बात मानें और बहुत ज़्यादा किसी ब्लाइंड ट्रस्ट न करें। जो आपका मन कहता है वो करिए और अंतरात्मा की आवाज़ को सुनते हुए इंट्यूशन की बात जरूर माने। परेशानियां दूर होंगी, जितने विरोधी बढ़ेंगे उतने ही आप मजबूत होंगे। सावधानी क्या बरतनी है, सावधानी बरतते अपने समय का सदुपयोग करना आपके लिए अच्छा रहेगा। उपाय क्या करना है, एक मुखी रुद्राक्ष धारण करना आपके लिए अच्छा रहेगा। इसका धारण करने से आपकी मानसिक शांति मिलेगी और आर्थिक स्थिति आपकी मजबूत होगी, सेहत भी ठीक रहेगा। शुभ अंक है छः, शुभ रंग है ग्रीन और लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं तुला राशि की। जो तुला राशि के जातक हैं, आज उनके लिए समय काफ़ी अच्छा है। खासतौर से जो विद्यार्थी हैं, खिलाड़ी हैं, उनके लिए समय सुखद चल रहा है। टेक्निकल क्षेत्र से जो जुड़े लोग हैं या छात्र हैं, उनका आज आपको सहयोग मिलेगा। विदेश में रहने वाले किसी व्यक्ति से आज आपकी बड़ी मित्रता होगी और वो आगे बढ़ने का अवसर मिलेगा। किसी पुराने रिश्तेदार या दोस्तों से आज आपकी मुलाकात हो सकती है और छोटी दूरी की यात्रा करने का प्रबल योग बन रहा है। स्थिति अनुकूल है, पिता का सुख मिलेगा, प्रॉपर्टी इत्यादि खरीदने का अवसर मिलेगा, शेयर ट्रेडिंग से धन मिलेगा, कई महत्वपूर्ण कार्य कर सकते हैं और लेखन कार्य से धन मिलेगा। यदि आप विधि के क्षेत्र में, मैनेजमेंट के क्षेत्र में काम करते हैं तो उसमें आज आपको बड़ी सफलता मिलेगी। सावधानी क्या बरतनी है, अपने रिश्तों को खोने से बचावें। उपाय क्या करना है, तीन मुखी रुद्राक्ष धारण करना आपके सेहत के लिए ठीक रहेगा। आज के लिए आपके लिए महत्वपूर्ण अंक है दो और रंग जो है आपके लिए सफ़ेद है और लक मीटर आपके लिए आठ है। हरे कृष्ण। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। जो वृश्चिक राशि के जातक हैं, आज पिता पुत्र के रिश्तों को बेहतर करने का अवसर मिलेगा, तो अपने रिश्तों को बेहतर करिए और कुछ अनचाहे कार्य भी करने का अवसर मिलेगा, उससे बचें और सफलता पाने के लिए कठिन परिश्रम करने की जरूरत है। आप जितना मेहनत करें उससे ज़्यादा आपका साथ देगा, आपका भाग्य वृद्धि में सहायक सिद्ध होगा आपका मेहनत, तो खूब मेहनत करिए। पिता के साथ रिश्तों में सुधार होगा। पत्नी और माँ के रिश्तों के में जो कड़वाहट और तनाव होगी ये हो सकती है, दिक्कतें आ सकती हैं, तो मध्यम मार्ग अपनाना आपके लिए अच्छा रहेगा। प्रॉपर्टी से लाभ होगा, रुका हुआ धन मिलेगा, रोग और शत्रु परास्त होंगे। सावधानी क्या बरतनी है, खान पान पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना है, बजरंग बाण का पाठ करें और बूंदी के लड्डू बांटना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है सुर्ख लाल और लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं धनु राशि की। जो धनु राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए प्रतिकूल रहेगा। कठिन परिश्रम करने की जरूरत है। आप अपनी जॉब बदलने के फिराक में हैं या सोच सकते हैं, उसमें आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। लंबी दूरी की यात्रा हो सकती है। आज का दिन बेहद खास है। दाम्पत्य जीवन में मतभेद पैदा हो सकता है। पत्नी की बात को सुने, वाद विवाद से बचें। किसी के साथ डेटिंग कर सकते हैं, उसका योग बन रहा है, लेकिन आपके लिए प्रतिकूल समय है। अपनी इंटीग्रिटी को डाउटफुल होने से बचावें और कोई भी गलत निर्णय लेने से बचें, नहीं तो आपकी इंटीग्रिटी डाउटफुल हो सकती है और आपके लिए एक नया प्रकार का संकट उत्पन्न हो सकता है। सावधानी क्या बरतनी है, हल्का और संतुलित भोजन ग्रहण करना आपके लिए अच्छा रहेगा। उपाय क्या करना है, आज आप पीली वस्तु का दान करें या केले को केले बंदरों को खिलावें, अच्छा रहेगा। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है हल्दी कलर, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं मकर राशि की। जो मकर राशि के जातक हैं, आज जो टेक्निकल क्षेत्र से जुड़े लोग हैं उनके लिए आज का दिन शुभ और मंगलमय है, बहुत ही अच्छा रहेगा। आज आपके नए दोस्त बनेंगे, पड़ोसी रिश्तेदारों से विवाद हो सकता है, तो रिश्तों को में कड़वाहट पैदा करने से बचें। आज आपको अचानक यात्रा का योग बन, बन रहा है और अचानक यात्रा करनी पड़ सकती है। परिवार के साथ किसी तीर्थ यात्रा पर जा सकते हैं, यात्रा आपके लिए सुखद रहेगा। संततियों का सुख प्राप्त होगा, मन प्रसन्न रहेगा। कई महत्वपूर्ण कार्य होने से आपका मन प्रसन्न रहेगा। प्रॉपर्टी खरीदेंगे, रोग और शत्रु परास्त होंगे, दूर देश की यात्रा होगी, प्रॉपर्टी खरीदने का योग बन रहा है, घर बनवा सकते हैं और नए कार्यों से धन लाभ होगा।
सावधानी क्या बरतनी है? तनावपूर्ण माहौल से बचें। उपाय क्या करना है? गायत्री मंत्र का जप करें। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। इस मंत्र का जप करना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है चार, शुभ रंग है काला, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं कुंभ राशि की। जो कुंभ राशि के जातक हैं, आज आपको अप्रत्याशित रूप से लाभ होगा। भाग्य पर निर्भर रहने के बजाय थोड़ा कठिन परिश्रम भी करने की आवश्यकता है। कामकाज परिवार के लिए कठिन वक्त चल रहा है, इसमें शांति और समझदारी से काम लें, आप सफल रहेंगे। आज आप तीर्थ पर जाने का योग बन रहा है, तीर्थ यात्रा से लाभ होगा, मानसिक शांति मिलेगी, सुकून मिलेगा। पारिवारिक स्थिति थोड़ा सा उतार चढ़ाव हो सकता है, पत्नी से वैचारिक मतभेद हो सकता है, बच्चों की टेरिटरी में दखल अंदाजी न करें, माता पिता का सुख मिलेगा, अपने अतीन्द्रिय ज्ञान की बात माने। शिक्षा में आज आपको बड़ा लाभ मिलेगा, पांडित्य कर्म में रुचि बढ़ेगी और आज आपको घर बनवा सकते हैं, गाड़ी खरीद सकते हैं, मंदिर इत्यादि बनाने का भी अवसर मिलेगा। सावधानी क्या बरतनी है? शेयर में पूंजी न लगावे, नहीं तो पैसा डूब सकता है। उपाय क्या करना है? सुंदरकांड या बजरंग बाण का पाठ करना आपके लिए लाभप्रद रहेगा। शुभ अंक है चार, शुभ रंग है भूरा, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं अंतिम राशि मीन की। जो मीन राशि के जातक हैं, आज आपके जो महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट है उसमें आपको अहम भूमिका निभाने का अवसर मिलेगा। कई महत्वपूर्ण कार्य हो सकता है जिसका प्रबल योग बन रहा है। आज आपको कला, संगीत, साहित्य में आपकी रुचि बढ़ेगी और उधर आपको धन लाभ भी होगा। उधर से अपनी छवि को लेकर के सचेत रहें। प्रॉपर्टी से जुड़े मसले ठीक होंगे। दूसरे गलत आरोप लगाने की कोशिश भी कर सकते हैं, उससे बचें। इंटीग्रिटी को डाउटफुल होने से बचावें। खान पान पर नियंत्रण रखें, ओवर ईटिंग न करें। कोई भी महत्वपूर्ण कार्य करते हैं तो पिता की राय जरूर लें, माता पिता की बातों को इग्नोर न करें, पत्नी की बात सुनें, पत्नी से बेवजह विवाद न करें और बच्चों की टेरिटरी में दखलंदाजी न करें। कई महत्वपूर्ण चुनौतियां आएंगी, चुनौतियों को स्वीकार करते हुए आप आगे बढ़ेंगे। आज आपको सावधानी क्या बरतनी है? बेवजह यात्रा करने से बचें। उपाय क्या करना है? पंचमेवा का खीर प्रसाद रूप में अर्पित करें। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है गोल्डन कलर और लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण।